प्रसिद्ध भारतीय उद्योगपति रतन टाटा सफलता, नैतिकता और दूरदर्शिता के प्रतीक हैं। उनकी जीवन कहानी 28 दिसंबर 1937 को उनके जन्म से लेकर प्रतिष्ठित टाटा परिवार तक फैली हुई है, जिसने व्यापार और परोपकार में एक विरासत स्थापित की थी। अनेक चुनौतियों, विजयों और सामाजिक उत्तरदायित्व के प्रति प्रतिबद्धता से भरी उनकी यात्रा एक असाधारण उद्यमशीलता की भावना को दर्शाती है। रतन टाटा की सफलता की राह Cornell विश्वविद्यालय और बाद में Harvard Business School में उनकी शिक्षा से शुरू हुई, जहां उन्होंने प्रबंधन और व्यवसाय में अपने कौशल को निखारा। हालांकि, टाटा समूह में उनकी वास्तविक शुरुआत 1960 के दशक के अंत में हुई जब वे Tata Steel में शामिल हुए और कंपनी के संचालन को जमीनी स्तर से समझने के लिए शॉप फ्लोर पर काम किया। इस व्यवहारिक अनुभव ने उनकी नेतृत्व शैली की नींव रखी, जिसमें सहानुभूति और कार्यबल की गहरी समझ पर जोर दिया गया। टाटा समूह के भीतर उनकी उन्नति उल्लेखनीय थी। 1991 में जब उन्हें टाटा समूह की होल्डिंग कंपनी Tata Sons का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, तो उन्हें कई चुनौतियों का सामना करते हुए एक विशाल समूह विरासत में मिला। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने एक उल्लेखनीय परिवर्तन किया, अपनी वैश्विक उपस्थिति का विस्तार किया और steel और ऑटोमोबाइल से लेकर सूचना प्रौद्योगिकी और आतिथ्य तक विभिन्न उद्योगों में विविधता लाए। रतन टाटा के कार्यकाल के निर्णायक क्षणों में से एक 2008 में टाटा मोटर्स द्वारा जगुआर लैंड रोवर का अधिग्रहण था, एक साहसिक कदम जिसने एक मशहूर ब्रिटिश ऑटोमोटिव ब्रांड को टाटा के साथ जोड़ दिया। संदेह के बावजूद टाटा की रणनीतिक दृष्टि और दीर्घकालिक परिप्रेक्ष्य ने अधिग्रहण को एक सफलता की कहानी में बदल दिया, लग्जरी कार ब्रांडों को पुनर्जीवित किया और टाटा मोटर्स के वैश्विक पदचिह्न का विस्तार किया। रतन टाटा का नेतृत्व केवल व्यवसाय वृद्धि पर केंद्रित नहीं था, सामाजिक कल्याण और नैतिक व्यावसायिक प्रथाओं के प्रति उनकी प्रतिबद्धता सराहनीय रही है। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने मुख्यधारा की अवधारणा बनने से बहुत पहले ही कॉर्पोरेट सामाजिक जिम्मेदारी को अपना लिया था। दुनिया की सबसे किफ़ायती कार टाटा नैनो जैसी पहल का उद्देश्य परिवहन का एक सुरक्षित और किफ़ायती साधन प्रदान करके लाखों लोगों का उत्थान करना था। इसके अलावा 2008 के मुंबई आतंकवादी हमलों जैसे चुनौतीपूर्ण समय के दौरान उनके नेतृत्व ने समाज के कल्याण के प्रति उनकी प्रतिबद्धता को प्रदर्शित किया। उन्होंने कॉर्पोरेट क्षेत्र से परे सहानुभूति और जिम्मेदारी दिखाते हुए प्रभावित परिवारों का समर्थन करने के लिए समूह का नेतृत्व किया।
रतन टाटा का प्रभाव व्यवसाय से परे तक फैला हुआ है। उन्होंने टाटा ट्रस्ट जैसी पहल के माध्यम से नवाचार और उद्यमिता को बढ़ावा दिया, जिसने स्टार्टअप और सामाजिक उद्यमों का समर्थन किया। विभिन्न परोपकारी उपक्रमों के माध्यम से शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और ग्रामीण विकास को बढ़ावा देने के उनके प्रयासों ने समाज पर एक अमिट छाप छोड़ी है। टाटा समूह में सक्रिय नेतृत्व से सेवानिवृत्ति के बाद भी उनका प्रभाव कम नहीं हुआ। रतन टाटा विभिन्न सलाहकार भूमिकाओं, परामर्श कार्यक्रमों में शामिल रहे और परोपकार और सामाजिक कारणों के प्रति अपनी प्रतिबद्धता जारी रखी। उनकी जीवन कहानी लचीलेपन, अखंडता और दूरदर्शी नेतृत्व की परिवर्तनकारी शक्ति के प्रमाण के रूप में खड़ी है। संक्षेप में, रतन टाटा की सफलता की कहानी सिर्फ एक व्यापारिक साम्राज्य बनाने के बारे में नहीं है। ये ईमानदारी, दूरदर्शिता और समाज के प्रति जिम्मेदारी की गहरी भावना के साथ नेतृत्व करने, नैतिक नेतृत्व और टिकाऊ व्यावसायिक प्रथाओं के लिए मानक स्थापित करने के बारे में है जो पीढ़ियों को प्रेरित करते रहेंगे।